हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप जो है Play store se आप कोई ऐप आप डायरेक्टली आप download करने जाते हो तो वो जो ऐप है download nahi होता है। जैसे आप download वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो, इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे, तो ऐप जो है download nahi होता है, केवल आपको एरर आप में आ जाता है। एरर कुछ इस तरह का, जैसे आप स्क्रीन में देख सकते हो, तो इस तरह का एरर आप में आता है या download ही नहीं होता। तो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप जो इसे कैसे आप जो है बहुत आसान तरीके से आप इसे सही आप कर सकते हो। तो चलिए हम आपको बताते हैं। तो इसके लिए आपको क्या प्रोसेस करना होगा, इसके लिए आपको हम जो कुछ सेटिंग बताएंगे जो आपको अप्लाई करने होंगे। तो चलिए हम आपको बताते हैं। तो फर्स्ट नंबर की सेटिंग है, आपको करना क्या होगा, आपके अपने देख सकते हैं, आपके अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आपको डायरेक्टली क्लिक करना होगा। जैसे आप देख सकते हैं, आप जब अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आप डायरेक्टली जब यहाँ पर क्लिक करोगे तो आप में कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को आएगा और यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को आ जाएगा सेटिंग का। जैसे आप देख सकते हैं, तो आपको इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर नेटवर्क प्रेफरेंस का ऑप्शन यहाँ पर देखने को आ जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं, तो आपको इस नेटवर्क प्रेफरेंस वाले ऑप्शन में जब आप डायरेक्टली क्लिक कर दोगे तो वहाँ पे कुछ इस तरह का ऑप्शन आप में देखने को आ जाएगा। जैसे आप देख भी सकते हो। अब इसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर पहले आपको यहाँ पर ऑप्शन हो रहा है app download प्रेफरेंस, जैसे आप देख सकते हैं। तो आपको इस वाले ऑप्शन पे जब आप डायरेक्टली आप क्लिक करोगे, जैसे आप देख सकते हैं, तो आप में कुछ इस तरह का ऑप्शन आप में देखने को आएगा। अगर आपका आस्क मी एवरी टाइम वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट है या ओवर वाईफाई ओनली वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट है तो आपको डायरेक्टली कर देना होगा ओवर एनी नेटवर्क वाले ऑप्शन पे। अगर आप इस वाले ऑप्शन पे डायरेक्टली जब आप इस पर सेलेक्ट कर दोगे तो आपके मोबाइल में चाहे आप वाईफाई से नेट चलाओ चाहे अपने मोबाइल का डाटा यूज करो, डायरेक्टली आपके सब जो है ऐप आपके download होंगे। अगर आप ओवर वाईफाई ओनली सेलेक्ट होगा, इससे क्या होता है कि आपको जो अगर कोई ऐप आप डायरेक्टली download करोगे तो केवल आपके जो वाईफाई से ही app download होगा। तो डायरेक्टली आपको ओवर एनी नेटवर्क वाले ऑप्शन पे आपको डायरेक्टली सेलेक्ट करके और डन वाले ऑप्शन पे आपको डायरेक्टली सेलेक्ट कर देना होगा। तो फर्स्ट नंबर सेटिंग हो गई। अब सेकंड नंबर सेटिंग है, आपको करना क्या होगा, सेकंड नंबर सेटिंग में आपको यहाँ पर ऑप्शन हो रहा ऑटो अपडेट ऐप, जैसे आप देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर ऑटो अपडेट ऐप वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे भी आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ पर डू नॉट अपडेट, जैसे आप देख सकते हैं do not auto update app, जैसे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको डायरेक्टली करना क्या होगा, आपको यहाँ पर डायरेक्टली कर देना होगा do not auto update app वाले पे। इससे क्या होगा कि बिना आपकी मर्जी से अगर आप कोई ऐप आप डायरेक्टली अपडेट करोगे तो आपके बिना मर्जी से ऐप जो है अपडेट नहीं होगा। तो आपको do not auto update app वाले ऑप्शन भी आपको डायरेक्टली आप दे सकते हैं, आपको सेलेक्ट कर देना होगा। जैसे आप देख सकते हैं, इसके बाद आपको डन कर देना होगा। तो सेकंड नंबर सेटिंग हो गई। अब थर्ड नंबर सेटिंग आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ पर डायरेक्टली आप देख सकते हैं, आपको यहाँ से कट कर देना होगा। जैसे आप देख सकते हैं, आपको कट कर देना होगा। अब इसके बाद आपको करना क्या होगा, थर्ड नंबर सेटिंग में आपको एक बार देख लेना होगा कि हमारे मोबाइल में जो है जो डाटा है सही से चल रहा है कि नहीं। कभी क्या होता है कि आप जो है ऑटोमेटिक ऑटो अपडेट जो ऐप अभी हमने दिखाया, उस पर यदि आप लगाओगे तो क्या होता है कि आपका जो है ऐप ऑटोमेटिक अपडेट होके और आपका मोबाइल का डाटा सारा ख़त्म कर देता है वो अपडेट जो अपडेट होके। तो आपको ये देख लेना है जो अगर आपको आपके मोबाइल में जो डाटा है अगर फुल यूज होगा तो आपका जो है ऐप download नहीं होगा, आपको इसे ध्यान रखना होगा और आपको देख लेना होगा कि हमारे मोबाइल में जो है नेटवर्क जो है सही से आ रहा है कि नहीं। अगर आपके मोबाइल में डाटा यूज नहीं हुआ है, नेटवर्क भी सही से आ रहा है तो चलिए आपको बताते हैं अब फोर्थ सेटिंग क्या है। फोर्थ सेटिंग आपके अपने सेटिंग में ही ओपन करना होगा, जैसे आप देख सकते हैं आपके अपने सेटिंग को ही ओपन करना होगा। अब ओपन करने के बाद आपको डायरेक्टली नीचे स्वाइप अप करना होगा, जैसे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर नीचे स्वाइप अप करना होगा, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएगा ऐप का, जैसे आप देख भी सकते हो। तो आपके जब ऐप्स वाले ऑप्शन पे आप डायरेक्टली क्लिक कर दोगे तो आप में कुछ इस तरह का ऑप्शन आप पे देखने को आ जाएगा और यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएगा मैनेज ऐप का, जैसे आप देख सकते हो। तो आपको मैनेज ऐप वाले ऑप्शन पे आपको डायरेक्टली क्लिक कर देना होगा, जैसे आप देख सकते हैं। अब इसके बाद आपको यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन में आपको जाना है और आपको यहाँ पर Play store सर्च कर देना है या गूगल Play store आपको डायरेक्टली आपको सर्च कर देना है। तो, तो जैसे आप देख सकते हैं हम यहाँ पर Play store ही सर्च करेंगे। तो जैसे आप देख सकते हैं हमने प्ले कर दिया और स्टोर यहाँ पर डायरेक्टली हम सर्च करते हैं और जैसे आप देख सकते हैं हमारा गूगल Play store यहाँ पर आ गया, जैसे आप देख सकते हैं। अब इसके बाद आप भी कुछ इस तरह का ऑप्शन आप में देखना होगा, जैसे आप देख सकते हैं आपको देखना होगा। अब इसके बाद आपको इसमें कुछ सेटिंग आपको जो अप्लाई करने होंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर नीचे स्वाइप अप करना होगा और आपको रिस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेज के जो ऑप्शन जैसे आप देख सकते हैं इस वाले ऑप्शन पे जाना है और आपको देख लेना है जो ये ऑप्शन है फिलअप है कि नहीं। कभी क्या होता है कि अगर आप जो है रिस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेज वाले ऑप्शन को अगर आप बंद करोगे तो इससे क्या होता है कि अगर आप जो है Play store जो आपको होता है उसमें आपका जो डाटा है वो चलेगा नहीं, मतलब आपके Play store में केवल डाटा बंद होगा और आपके मोबाइल में डाटा चलेगा। तो आपको देख लेगा अरे ऑप्शन बंद है तो आपको डायरेक्टली इसे चालू करके और ओके कर देना, जैसे आप देख सकते हैं। अब इसके बाद आपको एक बार आपको Play store में जाना होगा और आपको देखना होगा कि जो हम app download कर रहे हैं download हो रहा है कि नहीं। अगर तब भी नहीं download हो रहा है तो चलिए आपको बताते हैं लास्ट सेटिंग है, ये पांचवीं सेटिंग है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको जो अपने Play store को पूरा क्लियर ऑल डाटा करना होगा, पूरा रिफ्रेश करना होगा। अगर आप जो Play store में जो है कोई अगर आप सेटिंग ऑन ऑफ कर देते हो तो इससे क्या होता है, अगर आप क्लियर डाटा करोगे तो जो पहले सेटिंग थी सेम वही सेटिंग आपके जो है मोबाइल के जो Play store है उसमें आ जाएगी। तो आपको क्लियर डाटा करने के लिए आपको यहाँ पर देख सकते हैं क्लियर डाटा वाले ऑप्शन पे आपको डायरेक्टली क्लिक करके और आपको क्लियर ऑल डाटा आपको डायरेक्टली क्लिक कर देना होगा। जैसे आप देख सकते हैं क्लियर ऑल डाटा करके और आपको डायरेक्टली करना क्या होगा, आपको अपने Play store को आपको डायरेक्टली ओपन कर देना होगा। जैसे आप देख सकते हैं अब ओपन करने के बाद आप कुछ इस तरह का ऑप्शन आप में देखने को आ जाएगा। आप जो भी ऐप आप डायरेक्टली download करने की कोशिश कर रहे थे, अगर आप जाओगे और डायरेक्टली आप download करोगे करने की कोशिश कर रहे थे डायरेक्टली आप देख सकते हैं अब ये ऐप जो है डायरेक्टली download होना शुरू हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं, तो जैसे आप देख सकते हैं तो ऐसे आप जो अगर आप Play store से अगर आप कोई ऐप आप डायरेक्टली आप download कर रहे थे download नहीं हो रहा था तो ऐसे आप डायरेक्टली आप उसे सही आप कर सकते हो, जैसे हमने आपको करके दिखाया। तो जो सेटिंग हमने आपको बताया, अगर आप वो फॉलो करोगे तो डायरेक्टली आपका जो है app download होना शुरू हो जाएगा। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।